नमस्कार दोस्तों, Mechanical Gyaan यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस शॉर्ट वीडियो में हम देखेंगे कि पंप का performance curve किसे कहते हैं और ये पंप की परफॉर्मेंस को कैसे इंडिकेट करता है। दोस्तों ये क्वेश्चन इंटरव्यू में भी काफ़ी बार पूछ लिया जाता है, तो इसका बेसिक हमें पता होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पंप का performance curve पंप की परफॉर्मेंस को ग्राफिकली प्रेजेंट करता है, यानी पंप के फ्लो रेट, उसके हेड, उसकी एफिशिएंसी और उसकी इनपुट पावर को इंडिकेट करता है। पंप का performance curve पंप के मैन्युफैक्चरर द्वारा दिया जाता है और इसमें उस पंप का परफॉर्मेंस डाटा होता है कि ये पंप कितने डायमीटर के इंपेलर से कितना फ्लो और हेड देगा और कितनी पावर को कंज्यूम करेगा। performance curve में एक पॉइंट ऐसा होता है जिसे हम बीईपी कहते हैं, यानी बेस्ट एफिशिएंसी पॉइंट, और पंप का जो रेटेड इंपेलर होता है वो इसी पॉइंट के हिसाब से डिजाइन होता है। pump performance curve में चार कर्व होते हैं। पहला हेड वर्सेस फ्लो कर्व, दूसरा एफिशिएंसी वर्सेस फ्लो कर्व, तीसरा पावर वर्सेस फ्लो कर्व और चौथा होता है एनपीएसएच रिक्वायर्ड कर्व। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में आपको पंप के performance curve का बेसिक डाटा क्लियर हो गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है तो नीचे आप comment करके पूछ सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। Thanks for watching.